वृत्त की पाठों की श्रृंखला में हमने आपसे वृत्त के विभिन्न भंगों से आपका परिचय करवाया, कुछ परिभाषाएँ आपको बताईं और इसी संदर्भ में हमने कुछ प्रमेय सिद्ध की। और पिछले पाठ में हमने इसी श्रृंखला में आपका परिचय करवाया था एक चक्रीय चतुर्भुज से। चक्रीय चतुर्भुज के संबंध में हमने आपको बताया था कि एक चक्रीय चतुर्भुज वे होती है जिसमें कि उसके सभी शीर्ष एक वृत्त पर हों। अर्थात किसी चतुर्भुज को चक्रीय चतुर्भुज तब कहा जाता है जब इसके चारों शीर्ष एक वृत्त पर स्थित हों। ये तो बात हुई चक्रीय चतुर्भुज के परिभाषा की। आप ये तो जानते हैं कि कोई भी अगर हम चतुर्भुज लें, उस चतुर्भुज के सभी कोणों में क्या विशेषता होती है। किसी भी चतुर्भुज के सभी कोणों में ये विशेषता होती है कि इनके कोणों के मापों का योगफल 360 अंश होता है। पर यहाँ हम बात कर रहे हैं एक चक्रीय चतुर्भुज की। एक चक्रीय चतुर्भुज में इसके अतिरिक्त भी विशेषता होती है। ये विशेषता क्या है, आइए इसको जांच कर देखें। ये ली हमने एक चक्रीय चतुर्भुज पी क्यू आर एस। इस चतुर्भुज के हम ये कोण एस और क्यू को अलग कर देते हैं। यदि हम कोण एस को कोण क्यू पर लगा के देखें तो आप क्या देखते हैं कि इन दोनों कोणों को रखने से एक हमें रेखीय युग्म मिल जाता है। तो इससे क्या हम ये कह सकते हैं कि इस चक्रीय चतुर्भुज के कोण क्यू और कोण एस के माप का योग 180 अंश है। जी हाँ, इसी तरह की क्रिया से हम ये भी सिद्ध कर सकते हैं कि कोण P और कोण आर के मापों का योग भी 180 अंश ही होगा। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि ये एक विशेषता है चक्रीय चतुर्भुज की? जी हाँ, चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों के किसी भी युग्म का योग 180 अंश होता है। वास्तव में ये तथ्य चक्रीय चतुर्भुज के बारे में एक बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है और इसको हम एक प्रमेय के रूप में लेते हैं। चलिए इस प्रमेय को सिद्ध करके देखें।
हमें दिया गया है एक वृत्त सी ओ आर, याद है ना आपको? सी ओ आर से हमारा मतलब है कि इस वृत्त का केंद्र ओ है और त्रिज्या आर है। इस वृत्त में एक चक्रीय चतुर्भुज ए बी सी डी बनी हुई है। हमने सिद्ध करना है कि इस चक्रीय चतुर्भुज में कोण ए और सी का योग और कोण बी और कोण डी का योग, योग से हमारा मतलब है इनके मापों का योग 180 अंश होता है। इसे सिद्ध करने के लिए चलिए हम एक चतुर्भुज, चक्रीय चतुर्भुज ए बी सी डी लेते हैं। इस ए बी सी डी चक्रीय चतुर्भुज में हमने सिद्ध करना है कि कोण ए योग कोण सी ये 180 अंश है, और ये भी सिद्ध करना है कि कोण बी योग कोण डी 180 अंश। ये सिद्ध करने के लिए हम एक रचना करते हैं। इस रचना में आइए बी को वृत्त के केंद्र से मिला दें। ये वृत्त का केंद्र है ओ, तो बी ओ को मिला देते हैं और इसी तरह डी ओ को मिला देते हैं। ये मिलाने से हमें एक कोण केंद्र पर मिल गया ये, इसको कह देते हैं हम कोण एक, और दूसरा कोण बन गया ये, इसको हम कह देते हैं कोण दो। ये तो आप जान ही चुके हैं कि कोण एक जो केंद्र पे बना है इसको हम चाप बी सी डी की माप भी कहते हैं, और कोण दो चाप डी ए बी की माप है। अब चलिए ये देखें कि इन कोणों का चक्रीय चतुर्भुज के कोणों से क्या संबंध है। कोण एक चाप बी सी डी ने बनाया वृत्त के केंद्र पर, चाप बी सी डी ने वृत्त पर कोण बनाया बी ए डी अर्थात कोण ए। आप प्रमेय पढ़ चुके हैं पहले कि कोई भी चाप जो कोण केंद्र पर बनाती है उसका माप उसी चाप द्वारा निर्मित कोण जो वृत्त पे बनता है उससे दो गुना होता है। तो हम ये कह सकते हैं कि ये हो गया दो गुना कोण ए। चाप डी ए बी कोण बना रही है केंद्र पर दो, और यही चाप वृत्त पर कोण बना रही है बी सी डी अर्थात सी।
फिर वही प्रमेय कि केंद्र पे बना कोण वृत्त पे बने कोण से दोगुना होता है, जबकि दोनों ही कोण एक ही चाप से निर्मित हों। तो ये भी हो गया दो गुना। अब यदि इन दोनों का हम योग कर दें तो कोण एक जमा कोण दो बराबर हो गया दो गुना कोण ए जमा कोण सी। अर्थात कोण ए और सी का योग का दो गुना बराबर हो गया कोण एक और दो के योग के बराबर। अब कोण एक और दो का योग क्या है? ये पूरा कोण बन गया, अर्थात इसको हम कहेंगे 360 अंश। ये बराबर हो गया दो गुना कोण ए योग कोण सी। तो क्या इससे हमें मिला कि कोण ए योग कोण सी बराबर 180 अंश, अर्थात इन सम्मुख कोणों का योगफल, इनकी मापों का योगफल 180 अंश आ गया। यदि हमने बी ओ और ओ डी को ना मिलाकर ए ओ और ओ सी को मिलाया होता तो हमें यही तथ्य बी और डी के लिए मिल जाता। तो हमने देखा यहाँ पर एक बार फिर वही बात कि जब भी हम एक चक्रीय चतुर्भुज लें तो उसके सम्मुख कोणों के मापों का योगफल 180 अंश होता है। ये तो थी एक विधि इसको सिद्ध करने की। आइए एक दूसरे तरीके थे से फिर इसके तर्क द्वारा इसको सिद्ध करें। हमने चक्रीय चतुर्भुज ली ए बी सी डी। पहले हमने केंद्र का प्रयोग किया था, अब हम केंद्र का प्रयोग नहीं करते, हम ए सी को मिला देते हैं और बी डी को मिला देते हैं। आपने प्रमेय पढ़ रखी है कि ये कोण जो कि चाप बी सी निर्मित कर रही है वृत्त पर, और ये कोण जो वही चाप वृत्त पर फिर निर्मित कर रही है, ये दोनों कोण बराबर होंगे। सुविधा के लिए हम इसको लिख देते हैं एक और दो, तो कोण एक बराबर आ गया कोण दो। साथ ही साथ और कौन से ऐसे कोण बन रहे हैं जिनका के माप बराबर है? ये एक और दो बराबर हो गए। हम सिद्ध ये करना चाहते हैं कि इस कोण की माप योग इस कोण की माप बराबर है 180 अंश। अब लेते हैं हम इसके बाद ये कोण, ये इसके बराबर हो गया। इसको तीन कह देते हैं, इसको चार कह देते हैं। कोण तीन बराबर कोण चार। क्यों? चाप ए बी ये कोण और ये कोण दोनों वृत्त पर निर्मित कर रही है, इसलिए तीन और चार बराबर हो गए। अब ज़रा देखिए आप त्रिभुज ए बी सी की ओर, इसके तीनों कोणों का योगफल कितना होगा? अर्थात कोण दो योग कोण ए बी सी योग कोण चार, ये हो गया 180 अंश। दो और चार बराबर हैं एक और तीन के, दो बराबर एक के, चार बराबर तीन के। तो हम ये लिख सकते हैं कोण दो की स्थान पर एक, कोण ए बी सी, कोण चार के स्थान पर कोण तीन। तो ये भी तो 180 अंश हो गया। इसके स्थान पर एक क्योंकि ये बराबर है, चार के स्थान पर तीन क्योंकि ये बराबर है। अब एक और तीन अगर मिला के हम देखें तो पूरा कोण बन जाता है A D C. A B C कोण दूसरा। एक और तीन को मिला के देखा हमने तो ये पूरा कोण मिल गया हमें। अब क्या मिला हमें? इस कोण और इस कोण का योगफल 180 अंश। इसी तरह हम कोण डी ए बी अर्थात कोण ए और कोण बी सी डी यानी कोण सी, इन दोनों के मापों का योगफल भी ये दिखा सकते हैं कि ये 180 अंश है। तो इस तरह हमने दो विधियों से ये तो सिद्ध कर दिया कि एक चक्रीय चतुर्भुज में सम्मुख कोणों के युग्म के मापों का योग 180 अंश होता है। अब प्रश्न ये उठता है कि क्या इसका विलोम भी सत्य है? विलोम से अभी हमारा अभिप्राय कि यदि एक ऐसी चतुर्भुज हमारे पास हो जिसके सम्मुख कोणों के किसी भी युग्म का योगफल 180 अंश है, तो क्या ये चक्र चतुर्भुज चक्रीय होता है? हम ये कह रहे हैं कि ये चतुर्भुज चक्रीय होता है। इस तथ्य की जांच के लिए आइए हम लेते हैं एक चतुर्भुज ए बी सी डी। इस चतुर्भुज में हमें ये बताया गया है कि इन दो कोणों का योगफल, इनकी मापों का योगफल 180 अंश है, अर्थात कोण बी योग कोण ए डी सी बराबर 180 अंश। ए डी सी अर्थात कोण डी।
अब हमने ये सिद्ध करना है कि ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज है। ये तो आप पहले ही जान चुके हैं कि जब भी हमारे पास तीन असंरेख बिंदु हों, तीन असंरेख बिंदुओं में से होकर एक और केवल एक ही वृत्त जाता है, तो इस चतुर्भुज में ए बी सी इन तीन बिंदुओं को अगर हम देखें, इनको देखने से हम ये कह सकते हैं कि ए बी सी में से होके जाने वाला एक और केवल एक ही वृत्त होगा। अब इनमें से तो एक वृत्त हो गया निश्चित। अब प्रश्न आता है डी का। हमने सिद्ध ये करना है कि ये वृत्त जो ए बी सी में से होके जाता है वो डी में से भी होके जाएगा। अब ये वृत्त जो हम बनाते हैं सी डी के संदर्भ में हम ये कह सकते हैं कि ये वृत्त की तीन स्थितियां हो सकती हैं। या तो ये डी सी को किसी एक बिंदु डी वन पर काट देगा, या फिर ये वृत्त सी डी को बढ़ाने से कहीं बाहर वाले बिंदु पे काट देगा, अर्थात ये डी टू बिंदु हो गया, या फिर डी में से होके जाएगा। इन तीन के अतिरिक्त कोई और संभावना नहीं है। तो चलिए पहली संभावना को लेते हैं कि यदि वृत्त जो ए बी सी में से होके जाता है वो डी वन में से भी होके जाता है, तो उस स्थिति में A B C D one एक चक्रीय चतुर्भुज बन गई। सीधी बात है, यदि वृत्त ए बी सी में से होके और डी वन से जाता है तो ये चक्रीय चतुर्भुज कहलाएगी। अभी अभी हमने एक प्रमेय सीखी जिसमें कि हमने देखा कि चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योगफल होता है 180 अंश। तो मैं ये कह सकता हूं कि अगर ये है तो इन दो कोणों का योगफल 180 अंश होगा। परंतु हमें दिया हुआ है कि कोण बी योग कोण ए डी सी 180 अंश है, तो इसका अभिप्राय यह हुआ कि कोण बी योग कोण ए डी सी बराबर कोण बी योग कोण ए डी वन सी।
बी साझा है दोनों में, तो इससे हमें मिल जाएगा कोण ए डी सी बराबर कोण ए डी वन सी। चलिए आकृति को देखें। हमें मिला है कि कोण ए डी सी बराबर है कोण ए डी वन सी के। त्रिभुज ए डी डी वन में यह है बाह्य कोण और ये है सम्मुख अंत्य कोण। तो ये कोण इसके बराबर नहीं हो सकता, क्योंकि हम पढ़ चुके हैं पहले कि किसी भी त्रिभुज का बाह्य कोण उसके त्रिभुज के दूरस्थ अंत्य कोण से बड़ा होता है हमेशा। अर्थात ये कोण तो होता है इन दो कोणों के योग के बराबर, तो ये इसके बराबर हो ही नहीं सकता। तो इसका अभिप्राय ये हुआ कि डी वन लेने पे हमें एक ऐसा तथ्य मिलता है जो कि हमारी धारणाओं के अनुरूप नहीं है। तो ये तो संभव है नहीं कि वृत्त डी वन में से होके जाए। अब लेते हैं हम दूसरी संभावना। अब ये वृत्त ए बी सी में से होके जो जाता है, हम ये कहते हैं कि वो डी टू से होके जा रहा है, तो ए डी टू को मिला देते हैं। अब हमें मिल गई चतुर्भुज A B C D two. इस चतुर्भुज में फिर वही बात, कोण बी और कोण ये ए डी टू सी ये 180 अंश होने चाहिए। इस कोण के माप का योग और इसकी माप का योग इसके साथ दोनों का ये 180 अंश होना चाहिए। तो बिल्कुल इसी तरह जैसे पहले हमें मिला था, हमें ये मिलेगा कि कोण ए डी टू सी ये बराबर आ जाता है कोण ए डी सी के। कैसे? ये कोण योग ये कोण, दोनों कोणों का योगफल मापों का 180 अंश, इसका और इसका माप 180 अंश, तो ये कोण बराबर हो गया इसके। अब त्रिभुज को देखिए ए डी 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 को, ए डी डी टू, इस त्रिभुज में ये बाह्य कोण और ये दूरस्थ अंत्य कोण, ये कोण सदैव इससे बड़ा होगा, तो ये भी संभव नहीं है।
तो हमने ये देखा इस तर्क द्वारा कि ए बी सी में से होके जाने वाला वृत्त ना तो डी वन में से जा सकता है, ना डी टू में से जा सकता है। तो तीसरी संभावना क्या ली थी हमने कि ये डी में से होके जाएगा। तो इससे सिद्ध हो गया कि ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज है। हमने डी वन और डी टू को लेते हुए ये सिद्ध कर दिया कि ऐसा संभव है नहीं, तो तीसरी संभावना बच जाती है, तो वे ही संभव होगा। अब इस तरह हमने प्रमेय पढ़ी, उसका विलोम सिद्ध किया। अब हम चलते हैं आगे कि इन दो तथ्यों के आधार पर कुछ एक समस्याएँ लेने के लिए। सबसे पहली समस्या हम ये लेते हैं कि सिद्ध कीजिए कि किसी चक्रीय चतुर्भुज के कोणों के समद्विभाजकों द्वारा बना चतुर्भुज भी चक्रीय होता है। ठीक से समझ लीजिए कि किसी चक्रीय चतुर्भुज के कोणों के समद्विभाजकों द्वारा बना चतुर्भुज भी चक्रीय होता है। आइए इसकी आकृति देखें। हम लेते हैं एक चतुर्भुज, चक्रीय चतुर्भुज A B C D, A B C D. इस चक्रीय चतुर्भुज में कोण डी का समद्विभाजक है डी आर क्यू, ये कोण ए का समद्विभाजक है ए पी क्यू, बी का समद्विभाजक है बी पी एस, सी का समद्विभाजक है सी आर एस। इन चार कोणों के समद्विभाजकों ने बना दी एक चतुर्भुज यहां पर। अब सिद्ध हम ये करना चाहते हैं कि ये चतुर्भुज भी एक चक्रीय चतुर्भुज होगी। याद कीजिए, एक चतुर्भुज को चक्रीय चतुर्भुज कब कहते हैं? पहले तो एक परिभाषा थी कि उसके चारों शीर्ष जग में वृत्त पर होने चाहिए, एक ही वृत्त पर स्थित होने चाहिए। पर तर्क द्वारा हमने ये सिद्ध किया कि यदि किसी एक चतुर्भुज के सम्मुख कोणों के युगों के मापों का योग 180 अंश हो जाए तो वे चतुर्भुज चतुर्भुज एक चक्रीय चतुर्भुज हो जाती है। तो हम यही तर्क द्वारा लेंगे कि जो चतुर्भुज बन रही है बीच में पी क्यू आर एस, इस चतुर्भुज के सम्मुख कोणों के युग्मों के मापों का योगफल 180 अंश होना चाहिए। ये कोण, और यहाँ से हम लेते हैं कि ये कोण, ये कोण सारे ही कोणों के आधे हैं। जैसे हमने लिया ये कोण, इसको एक लिख देता हूं मैं। कोण एक बराबर है आधा कोण सी, कारण ये समद्विभाजक है कोण सी का। फिर ले लेते हैं ये कोण दो, कोण दो आधा कोण बी। सी कोण से हमारा अभिप्राय है ये चतुर्भुज ए बी सी डी का कोण और बी चतुर्भुज ए बी सी डी का कोण। इसी प्रकार ये कोण, इसको कह देते हैं तीन, कोण तीन आधा है कोण डी का, और ये कोण चार, ये है आधा कोण ए का। अब यदि हम इन सब का योग कर दें तो हमें मिला कोण एक जमा कोण दो जमा कोण तीन जमा कोण चार, इन चारों कोणों का योग बराबर आधा कोण ए जमा कोण बी योग कोण सी और योग कोण डी। ये हम आज के प्रोग्राम के शुरू में भी हम आपको बता चुके हैं कि किसी भी चतुर्भुज के चारों कोणों का योगफल 360 अंश होता है। तो ये हो गया 360 अंश। अब ये 360 अंश का आधा हो गया 180 अंश, अर्थात कोण एक, दो, तीन, चार, ये चारों कोण बनके हमें देते हैं 180 अंश। चलिए आप ज़रा त्रिभुज को देखें। S B S B C त्रिभुज पहले लेते हैं हम। इस त्रिभुज में कोण एक जमा कोण दो और इसमें योग कर दें ये वाला कोण, इस कोण को हम कह लेते हैं पाँच। तो कोण एक योग दो योग पाँच, त्रिभुज के कोण हैं 180 अंश हो गया। कोण चार योग कोण तीन योग यहाँ वाला कोण पी क्यू आर लिख देते हैं इसको, ये भी 180 अंश। क्यों? त्रिभुज ए क्यू डी के कोण। अब क्या देखते हैं हम, कोण एक, दो, पाँच, चार, तीन, पी क्यू आर, इसको आप कोण छः भी लिख सकते हैं अगर आप चाहें तो। तो ये छः कोणों का योगफल 360 अंश हो जाता है, लेकिन इसमें से कोण एक, दो, तीन और चार का योग आ रहा है 180 अंश। तो इन दो कोणों का योगफल कोण पाँच और कोण पी क्यू आर का योगफल आ गया 180 अंश। ये चारों योगों का, कोणों का योगफल 180 अंश, इन छह कोणों का योगफल 360 अंश, तो इन दो कोणों का योगफल हो गया 180 अंश। हमने सिद्ध किया कि इस चतुर्भुज पी क्यू आर एस में सम्मुख कोणों के जो ये युग्म बनता है, इनके मापों का योगफल है 180 अंश। तो सीधी बात है कि ये इनका मापों का योगफल भी 180 अंश हो जाएगा, क्योंकि सारे मिलके तो बनते हैं 360 अंश। तो ये त्रिभुज, चतुर्भुज कैसी बन गई? ये चतुर्भुज होगी एक चक्रीय चतुर्भुज। तो इस तरह हमने एक समस्या तो हल कर ली। चलिए एक और समस्या लेते हैं। इस समस्या में हम लेते हैं कि हम सिद्ध करना चाहते हैं कि सिद्ध कीजिए एक चक्रीय समलंब चतुर्भुज समद्विबाहु होता है। याद है ना, समलंब चतुर्भुज से हमारा क्या अभिप्राय होता है? समलंब चतुर्भुज जिसकी दो भुजाएँ समांतर होती हैं और दो भुजाएँ असमांतर होती हैं। तो हम लेते हैं कि एक चक्रीय समलंब चतुर्भुज ए बी सी डी। अब क्योंकि ये समलंब चतुर्भुज है इसलिए ए डी समांतर है B C. A B C D एक चक्रीय चतुर्भुज है, इसलिए कोण बी योग कोण डी बराबर 180 अंश। ए डी समांतर बी सी के समांतर रेखाओं को तिर्यक रेखा काट रही है डी सी, तो तिर्यक रेखा के एक ही ओर बने अंत्य कोणों के मापों का योगफल हो गया 180 अंश। ये तो वो तथ्य लिख दिए हमने जो कि हमें आकृति से मिल रहे हैं। सिद्ध हमने ये करना है कि ए बी सी डी एक ऐसी समलंब चतुर्भुज है जिसमें ए बी बराबर है डी सी। हमारा ध्येय है ए बी बराबर डी सी सिद्ध करने का। इन दो तथ्यों को अगर हम देखें तो हमें मिलता है कोण बी योग कोण डी बराबर कोण डी योग कोण सी।
डी और डी साझा साझा होने के कारण ये दोनों कट गए तो कोण बी बराबर आ गया कोण सी। ये कोण इसके बराबर आ गया। परंतु हमने तो सिद्ध ये करना है कि ए बी बराबर डी सी तो आइए दो त्रिभुजों का निर्माण करते हैं हम। एक त्रिभुज ले लीजिए जिसमें कोण सी आया, दूसरी त्रिभुज ले ली हमने, हमने ली दो त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज ए बी सी के साथ डी सी बी। इन दो त्रिभुजों को अगर हम देखें, ये कोण और ये कोण बराबर हैं दोनों के। ए बी सी का कोण ए बी सी और त्रिभुज बी सी डी का कोण बी सी डी बराबर है। ये कोण इस कोण के बराबर है। क्यों बराबर है? चाप बी सी निर्मित करती है कोण बी ए सी बिंदु ए पर, और वही चाप निर्मित करती है कोण बी डी सी बिंदु डी पर। इसलिए एक ही चाप द्वारा वृत्त पर निर्मित कोण बराबर होते हैं, तो ये कोण बराबर हो गए। और त्रिभुज ए बी सी और डी सी बी में भुजा बी सी सांझी है, तो दो कोण और एक भुजा एक त्रिभुज की उसके संगत कोण और भुजाओं के बराबर हो गई। तो ये दो त्रिभुज कैसे हो गए? ये हो गए सर्वांगसम। यदि दो त्रिभुज सर्वांगसम हो तो उनकी संगत अंक बराबर होती है, अर्थात ए बी बराबर डी सी। यही हम सिद्ध करना चाहते थे। तो ये समलंब चतुर्भुज जो कि चक्रीय है, ये हमने सिद्ध किया एक समद्विबाहु होगी, और ये तथ्य हमेशा सत्य है। ये तथ्य तो सत्य हो गया कि यदि एक समलंब चतुर्भुज एक वृत्त में बनाई जाए, यानी चक्रीय हो, तो वे समद्विबाहु होती है। इससे अगले पाठ में हम बात करेंगे एक वृत्त और उसकी संगामी रेखाओं की।